हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे राजस्थानी किचन में स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी halva पूरी और साथ ही में मैंने यहाँ पर काले चने की सब्ज़ी बनाई थी। ये हमने रामनवमी के दिन भोग प्रसाद में बनाया था और रामनवमी के दिन भोग प्रसाद में काले चने, हलवा और पूरी ही बनती है। इनका ही यहाँ पर राम भगवान को भोग लगता है। और ये वीडियो ना कल की है। कल मैंने यहाँ पर halva पूरी बनाया था, बट कल मैं अपलोड नहीं कर पाई थी, तो आज अपलोड कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने चने ले लिए हैं, काले चने। चने को ना मैंने रात को ही भिगो के रख दिया था क्योंकि मुझे सुबह ना उठ के बनाना था, इसीलिए आप अगर लेट बना रहे हो तो सुबह उठ के भी इसे भिगो के रख सकते हो। और आप देख सकते हो कि चने कितने अच्छे से फूल गए हैं। यहाँ पर मैंने एक कुकर ले लिया है। कुकर में हम सारे चने डाल लेंगे। जिस कटोरी से हमने चने डाले थे ना, उसी कटोरी से हम यहाँ पर दो कटोरी पानी डाल लेंगे और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे इसमें। आप चाहो तो यहाँ पर ऑयल भी डाल सकते हो, बट मैंने ऑयल नहीं डाला है। थोड़ा सा नमक डाल के फिर कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। कुकर का ढक्कन लगाने के बाद इसे गैस पे चढ़ाएँगे और हम चने को चार से पाँच सीटी आने तक यहाँ पर अच्छे से इन्हें पकाएँगे। गैस पे चढ़ाने के बाद हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज ले लिया है, हरी मिर्च ले ली है और मैंने यहाँ पर लहसुन भी ले लिया है और दो टमाटर लिए हैं। पहले हम यहाँ पर प्याज को छील लेंगे, फिर हम यहाँ पर लहसुन को साफ़ करेंगे। एक एक करके लहसुन को छील लेंगे। लहसुन हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा ही लेना है। लहसुन की कलियाँ मैंने यहाँ पर ले ली हैं सात से आठ। उसके बाद हम यहाँ पर हरी मिर्च के भी टुकड़े करके डालेंगे ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। आप यहाँ पर पूरी वाली हरी मिर्च मत डालना, टुकड़े करके ही डालना। फिर हम डाल लेंगे प्याज को। प्याज को भी हम यहाँ पर काट कर डालेंगे। प्याज को हमें मीडियम साइज़ में कट करना है। यहाँ पर आप मोटा ज़्यादा मत रखना, वरना ये अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा। उसके बाद हम यहाँ पर टमाटर को भी कट करके डालेंगे और टमाटर को भी हमें यहाँ पर मीडियम साइज़ में ही कट करना है, ज़्यादा मोटा नहीं कट करेंगे। सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे अच्छे से इनका पेस्ट बना लेंगे और आप देख सकते हो कि मैंने इनका कितना अच्छे से पेस्ट बना लिया है और अब हम इसे साइड में रखेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुकर में भी सीटी आना स्टार्ट हो गई है। हम यहाँ पर इसे चार से पाँच सीटी आने तक अच्छे से पकाएँगे इनको। जब तक सीटी आ रही तब तक हम क्या करते हैं, पहले आटा लगा के रख देंगे रेस्ट के लिए। तो मैंने यहाँ पर आटा ले लिया है और थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे, थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। पूरी में ना अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, आप अजवाइन ज़रूर डालें, बहुत अच्छा लगता है अजवाइन।
सारी चीज़ें डालने के बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटा लगा लेंगे। आटा हमें यहाँ पर ज़्यादा सॉफ्ट या ज़्यादा सख्त भी नहीं लगाना है। मीडियम साइज़ मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाना है, ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं रखना है, बिल्कुल थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाएँगे ना तो हमारी पूरियाँ बहुत अच्छी बनेगी। आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर आटा लगा लिया है अच्छे से और अब हम यहाँ पर आटे को क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे, तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। और यहाँ पर हमारे chole भी अच्छे से उबल गए हैं और मैंने गैस की फ्लेम को पहले ही बंद कर दिया था और ठंडा हो गया तो अब हम यहाँ पर इसे खोल के दिखाएँगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने अच्छे से ये उबल गए, मतलब कितने अच्छे मैश हो गए हैं। आप देख सकते हो कि जैसे ही हम उंगली से दबा रहे हैं कितने अच्छे से ये मैश हो गए हैं। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे मैंने यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। ऑयल में यहाँ पर ज़्यादा नहीं डालूंगी, थोड़ा सा ही ऑयल डालेंगे। और जब थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन काली मिर्च। काली मिर्च मैंने यहाँ पर पूरी वाली ली है। फिर उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हींग डालेंगे। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, आप हींग बिल्कुल भी स्किप मत करना। फिर एक प्याज डालूंगी मैं। प्याज को मैंने यहाँ पर बारीक कट कर लिया है और ये वाला प्याज ना मैंने बाद में कट किया था, उस टाइम पे मैं भूल गई थी तो मैंने बाद में बारीक कट कर लिया है प्याज को। और प्याज को हम कंटिन्यूसली चलाते हुए यहाँ पर इसे गोल्डन होने तक अच्छे से पकाएंगे। जब तक कि प्याज का बिल्कुल कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हम यहाँ पर प्याज को कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे। और आप देख सकते हो कि थोड़ा थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज होने लग गया है। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में ज़रूर बताना कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी और आपके यहाँ क्या-क्या बनाया जाता है भोग प्रसाद में। प्याज अच्छे से पक गए हैं तो अब हमने जो पेस्ट बनाया था ना पहले प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन का, वो डाल लेंगे और अच्छे से कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे पकाएंगे। अभी इसमें हमें पानी ऐड नहीं करना है, थोड़ी देर बाद में हम इसमें पानी डालेंगे। उससे पहले हम इसे ऐसे ही कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे क्योंकि टमाटर और जो प्याज है ना उसको हमने ग्राइंड किया था वो भी पानी छोड़ते हैं, तो अभी हम पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। आप देख सकते हो कि कितने अच्छे से ये उबल रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे बेसिक से मसाले। सबसे पहले मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डाली है। फिर हम यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्च, स्वाद के अकॉर्डिंग ही डालेंगे क्योंकि हमने पहले हरी मिर्च भी डाली है इसलिए लाल मिर्च थोड़ी कम डालेंगे। और नमक मैंने बिल्कुल थोड़ा सा लिया है क्योंकि नमक हमने पहले छोलों में भी डाला था, मतलब काले चने में जब उबाले थे ना तब डाला था। उसके बाद डालेंगे हम यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया पाउडर और फिर से इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे सारे मसालों को। और अब आप देख सकते हो कि जो टमाटर और प्याज का जो पानी था ना अंदर वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो अब हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे, इससे ग्रेवी फटाफट से ही पक जाती है। और अब हम यहाँ पर पानी डालने के बाद इसे चलाते रहेंगे और ग्रेवी को तब तक पकाएँगे जब तक कि ग्रेवी में से तेल बिल्कुल अलग नहीं होने लग जाता। जब तेल अलग होने लग जाएगा ना, तब ही हम यहाँ पर जो हमने चने उबाल के रखे थे ना, वो डालेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है ग्रेवी में से, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये काले चने। आपने कभी नहीं ट्राई किया है तो आप ज़रूर से ट्राई करना और आपके यहाँ भोग प्रसाद में क्या बनाया जाता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और आप देख सकते हो कि ग्रेवी कितनी अच्छे से पक गई है। इसका जो ऑयल है ना वो भी बाहर मतलब अलग से रिलीज़ होने लग गया है। अब हम यहाँ पर जो हमने चने उबाल के रखे थे ना वो डाल लेंगे। और मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। मुझे थोड़ा पानी कम लग रहा था क्योंकि चने अभी ग्रेवी में भी उबलेंगे और ग्रेवी में जब ये उबलेंगे ना तब ही ग्रेवी का मतलब इसमें अच्छा सा स्वाद आता है। बहुत अच्छे से ये ग्रेवी में भी अच्छे से पकते हैं। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसे ढक के पकाएँगे। मैं यहाँ पर पाँच से सात मिनट तक ढक के पकाऊँगी और आप देख सकते हो कि कितने अच्छे से ये उबलने लग गए हैं, कितने अच्छे से ये पक गए हैं और अब हमारी काले चने की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर क्या है कि थोड़ा सा पानी और हम कटने देंगे क्योंकि काले चने ना थोड़े सूखे वाले ही अच्छे लगते हैं, बट मैंने इसमें पानी ऐड किया है क्योंकि मुझे थोड़े सूखे कम पसंद है। हमारे यहाँ तो ऐसे ही बनते हैं, बिल्कुल सूखे वाले नहीं बनते हैं। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा धनिया डाल दूँगी। ये कसूरी मेथी नहीं है, ये धनिया है। धनिया क्या है कि हमारे यहाँ ज़्यादा था ना तो मैंने सूखा के रख दिया था। धनिया डालने के बाद फिर से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर और उबालेंगे ताकि थोड़ा सा पानी और कम हो जाए और थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए सब्ज़ी। यहाँ पर हमारी सब्ज़ी उबल रही तब तक हम इस दूसरे गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें हलवा बना लेंगे। कढ़ाई में हम घी डाल लेंगे, घी को गर्म होने देंगे। घी गर्म होने के बाद हम डालेंगे यहाँ पर आटा। मैं सूजी का हलवा नहीं बना रही हूँ, यहाँ पर मैं आटे का हलवा बना रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पर सूजी का हलवा भी बना सकते हो। आटा डालने के बाद कंटिन्यूसली इसे चलाते रहेंगे। और यहाँ पर ना मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा घी और ऐड करूँगी इसमें। घी डालने के बाद फिर से इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे और हमें यहाँ पर इसे तब तक पकाना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और इसमें बहुत अच्छे से खुशबू नहीं आने लग जाती, तब तक हम इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएँगे। और एक बात को आपको यहाँ पर ख़ास ध्यान रखना है, इसे कंटिन्यूसली चलाते ही रहना है। अगर हम इसे चलाना बंद कर देंगे तो ये एक साइड से तो पक जाएगा और ऊपर से नहीं पकेगा तो फिर कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आएगा। इसीलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसे कंटिन्यूसली चलाते ही रहेंगे। और आप देख सकते हो कि इसका कलर थोड़ा थोड़ा सा चेंज होने लग गया है, लेकिन हम इसे और पकाएँगे जब तक कि इसका बिल्कुल ही कलर चेंज नहीं हो जाता, मतलब ये बिल्कुल सुनहरा नहीं हो जाता, तब तक हम इसे चलाते रहेंगे।
और अब आप देख सकते हो कि इसका कलर चेंज हो, हो रहा है धीरे धीरे और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम नहीं करेंगे हम। अब हम इसमें पानी डालेंगे और पानी हम एक हाथ से पानी डालेंगे और एक हाथ से चलाते रहेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहें। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में ज़रूर बताना कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। यहाँ पर हम पानी डालते जाएँगे और इसे एक हाथ से चलाते भी जाएँगे ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें और अच्छे से ये पक जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पर इसे अच्छे से पका लेंगे। बहुत अच्छे से इसकी खुशबू आने लग जाती है ना घी में तो तभी हम यहाँ पर पानी डालेंगे। अगर आपको यहाँ पर कलर में पता ना चले ना तो आप खुशबू से भी यहाँ पर इसमें पानी डाल सकते हो। जब ये अच्छे से पक जाएगा ना तो बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें। और अब आप देख सकते हो कि बहुत गाढ़ा हो गया है तो हम इसमें चीनी डालेंगे। यहाँ पर आपको एक ख़ास बात का ध्यान रखना है कि इसे जब ये गाढ़ा हो जाए ना तभी चीनी डालना, क्योंकि चीनी डालने से क्या होता है कि फिर से ये जब चीनी मेल्ट होती है ना तो पतला हो जाता है। और आप देख सकते हो कि चीनी डालने के बाद कितना यहाँ पर ये पतला हो गया है। अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा और नहीं हो जाता। और आपके यहाँ भोग प्रसाद में क्या बनाया जाता है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि न्यू अपडेट आप तक ज़रूर पहुँच सके। और ऐसे ही अगर न्यू न्यू वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और यहाँ पे हम थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है लास्ट में घी डालने से। और अब हमारा हलवा तैयार है। आप देख सकते हो कि दिखने में भी कितना अच्छा दिख रहा है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है इसकी। और फिर हलवा हम दूसरी एक कटोरी में निकाल लेंगे और यहाँ पर मैं इसी कढ़ाई में साफ़ कर लूँगी कढ़ाई को, फिर ऑयल डालूँगी ताकि इसी में हम पूरियाँ बनाएँगे। आटा हमने पहले ही लगा के रख दिया था पूरियों का, तो अच्छे से वो सेट हो गया है। तेल डालने के बाद तेल को हम गर्म होने देंगे, तब तक हम आगे की तैयारी करें, मतलब पूरियाँ बना लेंगे। यहाँ पर मैंने पूरी बनाने के लिए एक छोटी सी लोई ले ली है। यहाँ पर मैं गोल पूरी ही बना रही हूँ, आप किसी भी शेप में बना सकते हो, मतलब रोटी बना के जैसे काट के बनाते हैं ना उस टाइप में भी बना सकते हो, पर गोल पूरी बहुत ही अच्छी दिखती है और गोल पूरी ही अच्छी रहती है, इसलिए मैं यहाँ पर गोल पूरी बना रही हूँ। और आप देख सकते हो कि मैं छोटी छोटी सी पूरियाँ बना रही हूँ। यहाँ पर हमें तो इसे मोटा या बारीक भी नहीं, मतलब पतला भी नहीं रखना है, मीडियम साइज़ में पूरी बना लेनी है। और यहाँ पर हमारा तेल भी गर्म हो गया है, तो हम इसमें एक एक करके पूरियाँ डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हो कि आटा हमें यहाँ पर पहले ही लगा के रख दिया था ना, तो बहुत अच्छे से सेट हो गया है। और यहाँ पर हमारी पूरियाँ बहुत अच्छी बनेगी, मतलब फूली फूली बनेगी।
आप देख सकते हो कि यहाँ पर पूरी कितनी अच्छे से फूल गई है ना। इसी तरह से सारी पूरियाँ फूली फूली बनेगी। लेकिन आपको यहाँ पर आटा पहले से ही लगा के रख देना है, क्योंकि आटा जब पहले से ही लगा रहेगा ना तो वो अच्छे से सेट हो जाएगा और फिर पूरियाँ बहुत अच्छी बनेगी। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से मैं आपको यहाँ पर एक और फ्राई करके भी दिखा देती हूँ कि वो भी कितनी फूली फूली बनी है। हमारी सारी पूरियाँ बहुत अच्छे से फूली फूली बनती हैं। देखा आपने कि ये वाली पूरी भी कितनी अच्छे से फूल गई है और जैसे जैसे हम सारी पूरियाँ बनाते जाएँगे ना, वैसे ही सारी पूरियाँ फूली फूली ही बनेगी और बिल्कुल भी चपटी नहीं होगी। अगर आप इस ट्रिक से बनाएँगे तो आटा आपको पहले ही लगाना है। जब आटा अच्छे से सेट हो जाता है ना तो पूरियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। और यहाँ पर ये शूटिंग ना कल की है। कल मैंने भोग प्रसाद में ये बनाया था, बट मैं शेयर नहीं कर पाई थी कल, इसीलिए आज मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ। मुझे ना कल बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला था। और यहाँ पर आप देख रहे हो कि हमने सारी पूरियाँ बना ली हैं और अब हम करेंगे प्लेटिंग। प्लेटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी में हलवा निकाल लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर चने, मतलब काले चने की सब्ज़ी ले लेंगे, फिर पूरियाँ रख लेंगे। और यहाँ पर मैंने ना ये मतलब चटनी रखी है बीच में, मतलब ये टमाटर की चटनी है, ये मैंने ना सुबह बनाई थी, मतलब पहले बनाई थी। और ये चटनी की रेसिपी अगर आपको देखनी है ना तो आप मेरे यूट्यूब पे देख सकते हो, मैंने इसकी फुल डिटेल रेसिपी डाली है। चटनी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, हम इसे बना के महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। और आपने कभी नहीं ट्राई किए तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और हमारी थाली तैयार है। Bye bye, enjoy.